तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी बैंकनिफ्टी कल 27 जून यानी कि मंगलवार को किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पर हम प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है, टारगेट इंटरेस्ट स्टॉप लॉस सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। साथ में ऑप्शन चेन एनालिसिस भी करेंगे ताकि कल के लिए मार्केट के क्रूशियल लेवल हमको पता लग जाए। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखना ताकि काफी कुछ आपको नया सीखने को मिले। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, 15 मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। लास्ट टाइम दोस्तों हमने डिस्कस किया था 43,500 के नीचे प्राइस एक्शन बनेगा तो पुट साइड जाएंगे, 800 के ऊपर बनेगा तो हम कॉल साइड जाएंगे। लेकिन दोस्तों आज मार्केट हल्की फुल्की गैप अप ओपन हुई और सारा दिन आज एक जोन में घूमते रही। इसका भी हमने डिस्कस किया था कि हो सकता है इस महीने मार्केट थोड़ा सा साइडवेज रह के और अगले महीने या फिर इस महीने की एक्सपायरी को अच्छा मोमेंटम दे दे, हो सकता है अपने आप को तैयार कर रही हो मार्केट, तो इस जोन में फंसी रह सकती है। लेकिन दोस्तों इतना साइडवेज होगी ये किसी ने नहीं सोचा होगा। जब दोस्तों आज हम पुट साइड क्यों गए थे, क्योंकि मार्केट जब गैप अप ओपन तो हो गई, डेटा सुबह सुबह तो पॉजिटिव था, लेकिन थोड़ी देर के बाद 15-20 मिनट के बाद मैंने आपको बताया था कि डेटा धीरे धीरे नेगेटिव बन रहा है। तो हमने नोटिस वाली स्ट्रेटजी के अनुसार पुट साइड की मैंने पेपर ट्रेड करने के लिए आपको स्टडी दी थी आज TELEGRAM पे, जिसमें हमको दोस्तों 40 पॉइंट का नेट प्रॉफिट देखने को मिला। खैर वो तो दोस्तों पेपर ट्रेड थी और आज दोस्तों मैंने उसको बुक किया क्योंकि पिछले 2-3 दिन से मार्केट साइडवेज थी, हम बुक नहीं कर रहे थे और हमारा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस जा रहा था। लेकिन आज मैंने उसको बुक कर लिया मार्केट के हालात को देखते हुए। तकरीबन बिल्कुल यहाँ बॉटम में मैंने उसको बुक किया और मैंने सभी को बोला भी था कि भैया पेपर ट्रेड में बुकिंग शुरू कर सकते हो क्योंकि इससे ज्यादा साइडवेज मार्केट में और क्या मिलेगा। ऐसी मार्केट में दोस्तों 40 पॉइंट मिल जाना बहुत बड़ी बात है भाई, क्योंकि मतलब ट्रैप ही करी थी मार्केट, टाइम डी के ही खा रही थी। तो कल के लिए दोस्तों हमारे कौन से लेवल रहेंगे मैं आपको दिखाऊंगा हमारी स्टडी की। आज दोस्तों इतनी ज़्यादा टेक्निकल एनालिसिस जरूरी नहीं जितना ऑप्शन चेन है। ऑप्शन चेन को जरूर देखना क्योंकि ऑप्शन चेन में बड़ा इंटरेस्टिंग डेटा बना हुआ है। क्योंकि टेक्निकल अगर एनालिसिस आप ये देखोगे तो बिल्कुल सेम टू सेम है कल की तरह। अगर दोस्तों कल बैंक निफ्टी फ्लैट ओपन होती है, देखिए एक चीज याद रखना दोस्तों, कल अगर मार्केट गैप अप ओपन होगी तो ये मत सोचना कि मार्केट बियरिश हो जाएगी, नेगेटिव हो जाएगी। उसके पीछे का कारण मैं आपको ऑप्शन चेन में दिखाऊंगा। अगर मार्केट कल गैप अप ओपन होती है तो बस हम थोड़ा सा इंतजार करेंगे, या तो मार्केट थोड़ा सा नीचे आए, जो आज का क्लोजिंग प्राइस है, जो आज की जहां पे आज मार्केट घूमी इस रेंज में आने के बाद कोई बुलिश कैंडल बनाए तो हम बाय ही करेंगे, पुट साइड नहीं जाएंगे गैप अप ओपन होने में, क्योंकि फिर बहुत सारे लोग ट्रैप होने वाले हैं अगर मार्केट गैप अप ओपन होगी कल। वो ऑप्शन चैनल में मैं आपको दिखाऊंगा क्यों। तो गैप अप अगर दोस्तों कल बैंक निफ्टी ओपन हो जाती मान लीजिए 43,800 से 900 के बीच में, तो हम थोड़ा सा वेट करेंगे। अगर दोस्तों पहले ही कैंडल बुलिश बन रही इस तरीके की और उसका हाई ब्रेक हो रहा है, 15 मिनट की कैंडल को हम दोनों साइड से मार्क करेंगे, दिन का लो स्टॉप लॉस होगा और जैसे ही दिन का हाई ब्रेक होकर हल्का सा भी प्राइस एक्शन बनेगा तो थोड़े से बड़े टारगेट के लिए, मतलब 44,000, 44,100, दोस्तों इस टारगेट के लिए हम कॉल साइड प्लानिंग करेंगे, क्योंकि दोस्तों ये सपोर्ट हुआ और ये सपोर्ट हुआ, काफी सॉरी रेजिस्टेंस हुआ और ये रेजिस्टेंस हुआ, काफी वीक हो चुके हैं। मुझे नहीं लगता कि इसको रोक पाएगी अगर जबरदस्त बाइंग आती है तो। और जबरदस्त बाइंग दोस्तों इसलिए आ सकती है क्योंकि बहुत सारे कॉल राइटर का यहाँ पे और यहाँ पे स्टॉप लॉस होने वाला है। निफ्टी बैंकनिफ्टी में तो बहुत नजदीक नजदीक बहुत ज्यादा ओपन इंटरेस्ट है दोस्तों कॉल राइटर का, तो वो लोग ट्रैप हो सकते हैं कल अगर मार्केट गैप अप ओपन हुई तो उनको निकलना पड़ेगा, उनके पास दूसरा चारा दोस्तों बचेगा नहीं। और जब वो निकलेंगे तो शॉर्ट कवरिंग आ सकती है और मार्केट में अच्छा मोमेंटम हो सकता है। तो अगर कल मार्केट दोस्तों गैप अप ओपन हो और नीचे आए, यहाँ पे आके अगर कोई बुलिश कैंडल बनाती है इस किसी एरिया में बैंक निफ्टी में जहां पे आज क्लोजिंग दी है, तो हम रिकवरी का ही प्लान करेंगे। हाँ, दोपहर बाद या फिर दो या तीन, दो बजे के या एक बजे के आसपास अगर यहाँ पे जाके कोई नेगेटिव कैंडल बना देती है तो हम थोड़ा सा डाउन साइड प्लानिंग कर सकते हैं। अदरवाइज गैप अप ओपन हो, थोड़ा सा नीचे आए, हम कॉल साइड ही प्लानिंग करेंगे। पुट साइड कब जाएंगे? पुट साइड दोस्तों तभी जाएंगे जब वहीं कल, कल वाला हमारा लेवल है, ये वाला आज का जो लो है ये मार्क कर लीजिए। अगर दोस्तों बैंक निफ्टी फ्लैट ओपन होती है, फ्लैट ओपन हो गया, थोड़ा सा डाउन साइड आती है, तैंतालीस हजार पाँच सौ के आसपास इस तरीके का कोई स्विंग बना देती है। देखिए दोस्तों स्विंग जरूर बनने देना, क्योंकि अगर आप पिछले तीन चार दिन से देखोगे तो टोटली देखिए यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बन रही थी, फेक ब्रेकआउट आया, अब फिर से यही ट्रेंड लाइन कंटिन्यू हो रही है और इस तरीके का यहाँ पे आपको एक ट्रायंगल पैटर्न दिखेगा। लेकिन जब भी आप देख रहे हो तीन चार दिन से ब्रेकआउट ब्रेकडाउन को तो फेलियर हो रहे हैं। तो एक स्विंग जरूर बनने देना पुट साइड जाने से पहले। फ्लैट ओपन हो, हल्की फुल्की गैप डाउन ओपन हो, तैंतालीस हजार पाँच सौ से चार सौ पचास के बीच में इस तरीके का स्विंग बने और अगर फिर कंटिन्यू कर रही हो स्विंग को ब्रेक करिए, चाहे पांच मिनट के टाइम फ्रेम में स्विंग बने, फिर हम थोड़े से बड़े टारगेट के लिए पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। साठ सत्तर पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के वन is to two target के लिए हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों कब तक मार्केट ऐसे फंसी रहेगी, जैसे ही निकलेगी हमको बड़े टारगेट मिल सकते हैं, इसलिए थोड़ा सा पेशेंस रखें, प्रॉपर रिटेस्ट या स्विंग बनने का इंतजार जरूर करें, तभी मार्केट में काम करने की सोचें। बड़ा गैप डाउन ओपन हो जाती है, मान लीजिए बड़ा गैप डाउन तैंतालीस हजार चार सौ पाँच सौ इस रेंज में अगर गैप डाउन ओपन हो जाती है तो कल वाली हमारी स्ट्रेटजी रहेगी। तैंतालीस हजार चार सौ के नीचे गैप डाउन ओपन होके निकल रही है, प्राइस एक्शन बना रही है, तो हम पुट साइड प्लानिंग करेंगे दिन का हाई स्टॉप लॉस डाल के तैंतालीस हजार दो सौ सौ इस टारगेट के लिए। और अगर दोस्तों बहुत ही बड़ा गैप डाउन ओपन हो गई, मान लीजिए तैंतालीस हजार दो सौ तीन सौ इस रेंज में गैप डाउन ओपन हो जाती है, तो सेलिंग प्रेशर आ सकता है, लेकिन कहां तक, तैंतालीस हजार के लेवल तक, क्योंकि तैंतालीस हजार का लेवल एक साइकोलॉजिकल लेवल है, तो यहां तक सेलिंग प्रेशर आ सकता है तैंतालीस हजार, तैंतालीस हजार सौ तक। तो जैसे ही नीचे के लेवल पे कोई बुलिश कैंडल बनेगी, मान लीजिए तैंतालीस हजार सौ पे, तैंतालीस हजार के लेवल पे अगर कोई इस तरीके का कैंडल बनती है, मतलब ध्यान से सुनिएगा, गैप डाउन ओपन हो और नीचे जाना शुरू करती है तो बहुत बड़ा गैप डाउन ओपन हो और नीचे जाना शुरू करती है तो तैंतालीस हजार के आसपास अगर कोई बुलिश कैंडल बने तो रिकवरी आ सकती है कल। इस चीज को याद रखिएगा, कल रिकवरी के हाई चांस है अगर मार्केट एक राउंड लेवल के पास जाती है तो। और हल्का फुल्का गैप डाउन ओपन होती है तो फिर वहीं तैंतालीस हजार चार सौ के नीचे, यानी कि इस स्विंग के नीचे हम पुट साइड ही प्लानिंग करने वाले हैं। अगर दोस्तों कल फ्लैट ओपन होती है, बैंक निफ्टी फ्लैट ओपन होकर तैंतालीस हजार सात सौ के ऊपर निकले, सात सौ से सात सौ के बीच में इस तरीके का एक स्विंग बनाए और फिर अगर अपसाइड निकल रही है तैंतालीस हज़ार सात सौ पचास के ऊपर तो फिर हम पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के वन टू टू टारगेट के लिए कॉल साइड ही प्लानिंग करने वाले हैं। ये दोस्तों लेवल थे बैंक निफ्टी के, ज़्यादा कुछ अलग नहीं था, जैसे कल के लेवल थे आज भी ऐसे ही लेवल थे। और अगर दोस्तों जहां तक स्टडी की बात करूं मैं, ये हमारा सुबह का मार्केट व्यू था। मैंने बोला था कि एकदम से बुलिश मत बनना भाई गैप ओपन देख के, ठीक है। और ये बाइंग सेलिंग एरिया मैंने दिए थे और ये हमारी स्टडी थी जो कि दो सौ नब्बे, एक सौ नब्बे से शायद दो सौ चालीस का, बत्तीस का शायद इसने हाई लगाया था, मैंने दो सौ अट्ठाईस पे इसमें प्रॉफिट बुक किया था। तो इसके ज़्यादा कुछ दोस्तों मिल नहीं रहा था। हालांकि मैंने पीसीआर डेटा अपडेट किया था कि मार्केट का पीसीआर डेटा नेगेटिव बना हुआ है, लेकिन मार्केट बिल्कुल ही साइडवेज हो गई, निफ्टी का डेटा साइडवेज था। ये दोस्तों TELEGRAM का ग्रुप है, कोई कॉल टिप्स का ग्रुप नहीं है, जो आपको स्टडी दिख रहे हैं केवल और केवल पेपर ट्रेड करने के लिए है। आप ज्वाइन कर सकते हो, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको ओरिजिनल चैनल का लिंक मिल जाएगा, नहीं तो मैं कमेंट में पिन कर दूंगा। प्लीज दोस्तों कॉल टिप्स के लिए मत आना, सीखने को आपको भरपूर मिलेगा इस चैनल पर। मैं लाइव मार्केट में जो भी मेरे से बन पड़ता है ताकि लोग ट्रैप ना हो, वो अपडेट करता रहता हूँ। हालांकि मैं भी गलत हो सकता हूँ क्योंकि भाई हम भगवान नहीं है, मार्केट सुप्रीम है, लेकिन कोशिश यही रहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा टाइम बार हम बच जाएं, ठीक है। तो आप जाके ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन एक चीज़ याद रखना दोस्तों, इस लोगों से, इस नाम से बहुत सारे फ्रॉड चैनल आपको मिल जाएंगे, लेकिन भाई वो ना मेरे नाम से पैसे लूट रहे हैं लोगों से, उनके सब्सक्राइबर भी आपको हमसे ज़्यादा दिखेंगे, लेकिन वो फेक सब्सक्राइबर हैं, बोट सब्सक्राइबर हैं, उनकी पोस्ट पर इतने व्यूज नहीं मिलेंगे, चालीस हज़ार, बयालीस हज़ार, पचास हज़ार। तो ये चीज़ याद रखना, मेरा, मेरे नाम से किसी को पैसे मत देना कॉल टिप्स के लिए। ना मेरा कोई पेड ग्रुप है, ना मैं अकाउंट हैंडल करता हूँ, ना मेरा कोई व्हाट्सअप ग्रुप है, ना मेरा कोई इन्वेस्टमेंट प्लान है। प्लीज़ मेरे नाम से भाई किसी को एक पैसा ना दें। चलिए निफ्टी का देख लेते हैं दोस्तों। निफ्टी में कल किस किस को याद है इस कैंडल के ऊपर निकलने के बाद हम कॉल से मतलब एक स्कैल्पिंग ट्रेड करने वाले थे, मिला भी होगा, अच्छा स्कैल्पिंग ट्रेड मिला होगा इसके कैंडल के बिल्कुल जस्ट ऊपर जाते ही, मेरे ख्याल से पचास साठ पॉइंट का ये मूव मिला होगा निफ्टी में। कल कैसा प्लानिंग रहेगा दोस्तों निफ्टी में? देखिए निफ्टी भी साइडवेज थी और अगर निफ्टी दोस्तों कल फ्लैट ओपन होती है, अठारह हज़ार छह सौ इक्यानवे के आसपास क्लोजिंग आई है, फ्लैट ओपन होती है, अठारह हज़ार छह सौ पचास के नीचे निकले, हल्का सा स्विंग बनाए तो अठारह हज़ार छह सौ हमारा पहला टारगेट होगा। दस पंद्रह पॉइंट का एसएल डाल के हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। कॉल साइड दोस्तों कब जाएंगे? अठारह हज़ार सात सौ बीस के ऊपर जब निकल के स्विंग बनाए, फ्लैट ओपन हो, अठारह हज़ार सात सौ बीस के ऊपर निकले, इस तरीके का स्विंग बनाए और फिर से अगर दो सौ दिन के मूविंग एवरेज को और इस स्विंग को जो कि अठारह हज़ार सात सौ बीस तीस के आसपास बन सकता है, इसको अगर अपसाइड ब्रेक कर रही है तो अठारह हज़ार आठ सौ के हमारे टारगेट हो जाएंगे। हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं बीस तीस पॉइंट का एसएल डाल के। गैप अप गैप डाउन में दोस्तों क्या करेंगे, मान लीजिए बड़ा गैप डाउन ओपन हो जाती है सीधा अठारह हज़ार छह सौ की रेंज में, तो एक बुलिश कैंडल बनते ही रिकवरी आ सकती है। अगर दोस्तों गैप डाउन ओपन हो गए छह सौ के नीचे कंटिन्यू निकलती है तो दिन का हाई स्टॉप लॉस डाल के अठारह हज़ार पाँच सौ पचास साठ इस टारगेट के लिए हम पुट साइड प्लानिंग करेंगे। और अगर दोस्तों पहली ही कैंडल बुलिश बन जाती है 18,600 की रेंज में आते ही, तो जैसे ही उसका हाई ब्रेक होगा, हल्का सा रीटेस्ट होगा, तो जहां पे आज क्लोजिंग आई यहाँ तक के टारगेट के लिए दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के हम कॉल साइड प्लानिंग करेंगे। बुलिश कैंडल दोस्तों जैसा कि आज बनी थी, ये देखिए आज बनी थी लेकिन डाउन साइड आ गई और साइडवेज हो गई, लेकिन ऐसा हर रोज नहीं होगा। अगर ऐसी ही कैंडल कल गैप डाउन ओपन होके बनती है, क्योंकि दोस्तों आज वाली bullish candle gap up open होके बनी थी, नेगेटिव सेंटीमेंट में गैप अप ओपन होके बनी थी, लेकिन कल अगर गैप डाउन ओपन होती है और बुलिश कैंडल बन जाती है तो दिन का हाई ब्रेक होते ही हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं, रिटेस्ट होते ही हल्का सा स्विंग बनते ही। और अगर नीचे कंटिन्यू 600 के लेवल को ब्रेक करते तो हर 50 पॉइंट पे हमारा टारगेट होना चाहिए। निफ्टी में बड़े टारगेट हम प्लान अभी नहीं करने वाले हैं, ऑप्शन चैन में आपको समझ में आएगा, ठीक है। बड़ा गैप डाउन ओपन हो जाती तो क्या करेंगे दोस्तों, 18,760 40 इस रेंज में अगर गैप, गैप अप ओपन हो जाती है, सॉरी मैं गैप डाउन बोल गया शायद, इस रेंज में अगर गैप अप ओपन हो जाती है तो दोस्तों हमको इंतजार करना है, थोड़ा सा इंतजार करना है। मार्केट या तो यहाँ पे साइडवेज रहे थोड़ी देर के लिए और फिर ब्रेकआउट अगर देती है दिन के हाई का, तो दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के हम कॉल साइड प्लानिंग करेंगे, या फिर दोस्तों मार्केट गैप अप ओपन हो गया थोड़ा सा नीचे आए 18,700 की रेंज में यहाँ पे आके कोई बुलिश कैंडल अगर बनाती है तो फिर हम रिकवरी प्लान करेंगे उस कैंडल का हाई ब्रेक होते ही लो स्टॉप लॉस डाल के। पुट साइड दोस्तों केवल इसी स्विंग के नीचे जाएंगे या फिर गैप डाउन ओपन, ओपन होके 600 के नीचे निकले तब हम जाएंगे, ठीक है। एक सिनेरियो ये भी बन सकता है दोस्तों, बड़ा गैप डाउन ओपन हो, रिकवरी आए और कहीं ना कहीं फिर ये रेजिस्टेंस का काम करेगा 18,650 का लेवल। यहाँ पे अगर कोई नेगेटिव कैंडल बनती है तो फिर दोपहर बाद हमको यहाँ से डाउन साइड भी मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों जो सिनेरियो हो सकता था मैंने आपको बता दिया है बैंक निफ्टी और निफ्टी के अंदर। चलिए ऑप्शन चेन देखते हैं, ये इंटरेस्टिंग है। अब देखिए मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं कि गैप ओपन हुई तो बड़ा मोमेंटम आ सकता है, क्योंकि भाई साहब हौसले देखिए, कल, कल भी थे आज और भी ज्यादा हो गए। हौसले देखिए कॉल राइटर के, यानी कि मंदी वालों के। अ-, अमूमन क्या होता है दोस्तों, राउंड लेवल जो 700, 800, 900 इन लेवल पे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट होता है, लेकिन अगर आप अब देखोगे तो पाँच पचास वाले लेवल पर भी पा-, अ, 750, 850 इस लेवल पर भी भर भर के ओपन इंटरेस्ट है। तो आप खुद सोचिए अगर 18,750 के ऊपर निकलते तो कितने सारे लोग ट्रैप होना शुरू हो जाएंगे, और 800, 850 के ऊपर निकलते तो भाई भयंकर ही मुंह आ सकता है, क्योंकि ये सभी लोग फिर ट्रैप होने वाले हैं। हो सकता है दोस्तों ये नॉर्मल रिटेल या फिर रिटेल इन्वेस्टर की पोजीशन हो, मतलब जो छोटे मोटे इन्वेस्टर हैं, एफ आईज की पोजीशन अगर इस साइड होंगी तो ये लोगों को ट्रैप करेंगे, मार-, एफ आईज मार्केट को भगा देगा यहाँ से, ठीक है। और अगर ये एफ आईज की पोजीशन है तो फिर तो 800 750 के ऊपर जाने ही नहीं देगा निफ्टी को, फिर तो कंटिन्यू नीचे ही आ सकती है मार्केट, ठीक है। तो पहला लेवल 700 का सपोर्ट है, दूसरा 600 का सपोर्ट है। 700 के नीचे, अ, 700 680 के नीचे निकलती है तो 600 के टारगेट मिल सकते हैं, 600 के नीचे निकलती है तो 500 के भी टारगेट मिल सकते हैं। ये दोस्तों निफ्टी का ऑप्शन चल था। और चलिए बैंक निफ्टी में भी ऐसा ही माहौल बना हुआ है। देखिए बैंक निफ़्टी में दो इंपॉर्टेंट लेवल है दोस्तों, तैंतालीस हज़ार आठ सौ का लेवल इंपॉर्टेंट लेवल है, इसके ऊपर निकलती है तो चवालीस हज़ार का हमारा पहला टारगेट हो जाएगा, 200 पॉइंट का मूव हमको देखने को मिल सकता है। हाँ, 700 पे भी आज ओपन इंटरेस्ट बढ़ा है, अगर आप देखोगे तो सा-, 700 भी सब, एक रेजिस्टेंस का काम कर सकता है, लेकिन 700 के ऊपर निकले, 750 तक जाए, इस तरीके का स्विंग बनाए, फिर से 750 के ऊपर निकल रहे, फिर ये लोगों के हौसले टूट जाएंगे, इनके स्टॉप लॉस हिट होना शुरू होंगे, फिर मार्केट एक अच्छा मोमेंटम अपसाइड कर सकती है। पहला टारगेट हमारा चवालीस हज़ार का हो जाएगा, दूसरा टारगेट हमारा चवालीस हज़ार दो सौ का हो जाएगा। और अगर दोस्तों पुट साइड की बात करूँ तो 500 के नीचे ही हमको पुट साइड प्लानिंग करना है। 500 के नीचे फिर सीधा तैंतालीस हज़ार के लेवल पर ही ओपन इंटरेस्ट है, इतना ज़्यादा कुछ है नहीं, फिर 500 के नीचे तो मेरे ख्याल से कुछ भी नहीं है फिर, ठीक है। तो कुछ 10 बजे के बाद ऑप्शन चैन को देखेंगे क्योंकि पोजीशन नहीं बनती है और ये एडजस्ट हो जाती है पोजीशन, सुबह सुबह मत देखना ऑप्शन चैन को। और जैसा भी अपडेट होगा दोस्तों मैं आपको TELEGRAM पे अपडेट करने की पूरी कोशिश करूंगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा लाइक और कमेंट करके जरूर बताएं। अपना कीमती समय निकाल के वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अ, वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर जरूर करना ताकि जरूरतमंद लोगों तक ये वीडियो आसानी से पहुंच जाए। और जो आपका मार्केट को लेकर व्यू है कमेंट दोस्तों जरूर किया कीजिए ताकि हमको और बाकी के लोगों को भी पता लगे कि लोग किस तरीके से मार्केट को अप्रोच कर रहे हैं इस समय पे, क्योंकि आप सबके अनुसार ही भाई मार्केट चलेगा जैसा लोग सोचते हैं, ठीक है। तो कमेंट करके जरूर बताएं आपके अनुसार मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है आने वाले कुछ दिनों में। और आज का वीडियो दोस्तों यहीं तक था, मिलते हैं कल एक नए वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, खुश रहें, स्वस्थ रहें। जय माता दी, जय हिंद।